नमस्कार आप देखने हैं प्राइम न्यूस 24 और मैं हूँ आपके साथ कोमर सिंग जल भढ़ाओ के कारण फसेश सौस से अधीग ग्रामिन वमवेशी गाउं में मची है तराही तराही मामला जनबत के जैसिंग पूर थाने के अंतरगर्थ उम्री गाउं का है जिसमें जल निकासी का रास्ता बाधित होने के कारण घरों में पानी जाने लगा है और बार जैसी स्थिति उत्पन हो गई है जिसके कारण पूरे गाउं में तराही तराही मची हुई है ग्रामवासियों का कहना है कि वर्षों से जिस रास्ते से जल निकासी होती थी वहां दबंगो द्वारा उस रास्ते पर दिवाल बना दी गई वह भारी मात्रा में मिट्टी डाल दी गई है जिसकी वजह से बरसात का पानी नहीं निकल पा रहा है जलबहराओ के कारण जन जीवन अस्त वैस्त हो गया है ग्रामिनों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जलबहराओ के प्रभाव में 20 घरों के लगभग 100 से अधिक लोग वा मवेशी इस जलबहराओ की चपेट में आ गए है इस भयानक स्थेती को देखकर ग्रामिन काफी हताश और निराश हो गए हैं अब देखना यह है कि शाशन वप्रशाशन से इन्हें किस प्रकार की राहत दी जाती है मंदर ब्योरो अयोध्या के साथ प्राइम न्यूस 24 के लिए सुल्तान पूर से अभिशेक तिवारी की रिपोर्ट